दोस्तों, आज ब्रिटेन की तरफ से एक दावा ऐसा किया गया है जिसने पाकिस्तान की नींद को पूरी तरीके से उड़ाकर रख दिया है और इस दावे के बाद अब पाकिस्तान चाहकर भी अपनी मिसाइलों को भारत के ऊपर नहीं दाग सकेगा। दरअसल आज ब्रिटेन के IISS यानी कि international institute of strategic study के रिसर्चर की तरफ से एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है और इस रिपोर्ट में इन्होंने माना है कि जो पाकिस्तान की अबाबिल बैलिस्टिक मिसाइल है, ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल के साथ साथ MIRV टेक्नोलॉजी से लैस मिसाइल है, यानी कि ये मिसाइल अपने साथ में कई वॉरहेड लेकर जा सकती है। और पाकिस्तान ने अपनी इस अबाबिल मिसाइल को स्पेशली भारत को टारगेट करने के लिए बनाया है। और पाकिस्तान की तरफ से इस मिसाइल को लेकर यह भी दावा किया जाता है कि इस मिसाइल की मदद से हम भारत के किसी भी शहर को निशाना तो बना ही सकते हैं, साथ में इस मिसाइल की मदद से हम भारत के बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम यानी कि BMD और S-400 को भी तबाह कर सकते हैं। लेकिन आज international institute of strategic study के रिसर्चर की तरफ से बोला गया है कि पाकिस्तान भारत के डिफेंस सिस्टमों को देखकर पूरी तरीके से बौखलाया हुआ है, इसीलिए ही पाकिस्तान की तरफ से ये फालतू की बातें की जा रही हैं। जो भारत का BMD डिफेंस सिस्टम है और जो इस समय भारत के पास S-400 डिफेंस सिस्टम है, ये दोनों ही डिफेंस सिस्टम काफी आराम से पाकिस्तान की अबाबिल मिसाइल को रोक सकते हैं। साथ में international institute of strategic study का तो ये भी कहना है कि भारत के इन दोनों ही डिफेंस सिस्टम के सुरक्षा घेरे को पाकिस्तान चाहकर भी नहीं भेद पाएगा। और इस सुरक्षा कवच को भेदने के लिए चाहे पाकिस्तान अपनी अबाबिल मिसाइल का इस्तेमाल कर ले या फिर अपनी बाबर क्रूज मिसाइल का इस्तेमाल कर ले, पाकिस्तान फिर भी चाहकर भी भारत के इन दोनों ही डिफेंस सिस्टम का कुछ भी नहीं कर पाएगा। मैं तो आज पाकिस्तान की जनता से केवल यही बोलना चाहूंगा, क्यों भाई आ गया स्वाद, करा ली एक बार फिर से इंटरनेशनल बेइज्जती। जाओ अपने अब्बू चाइना से नई टेक्नोलॉजी लेकर आओ, भारत से जब बात करना। वैसे देखा जाए तो इस समय भारत पाकिस्तान को देखते हुए अपनी सेना को मजबूत नहीं कर रहा है, बल्कि भारत की तरफ से तो चाइना को देखते हुए अपनी सेना को मजबूत किया जा रहा है। और ये वही पाकिस्तान है जो अब से दो महीने पहले खूब दबा कर हवाओं में उड़ रहा था और बोल रहा था कि हम अपनी अबाबिल मिसाइल से भारत के BMD को काफी आराम से तबाह कर देंगे। और इस रिपोर्ट के आ जाने के बाद अब पाकिस्तान की जनता के भी मुंह पर पूरी तरीके से ताला लगने वाला है और खासकर पाकिस्तान की मीडिया के मुंह पर भी ताला लगने वाला है, क्योंकि इस रिपोर्ट को भारत की तरफ से पब्लिक नहीं किया गया है, बल्कि इस रिपोर्ट को ब्रिटेन की तरफ से पब्लिक किया गया है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारे पास कितनी संख्या में BMD डिफेंस सिस्टम होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.